हेलो दोस्तों, मेरा नाम vishesh Malik है। इस वीडियो में हम लोग एक्सचेंज सर्वर 2016 में रूम मेल बॉक्स को कैसे यूज करते हैं ये डिस्कस करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, लास्ट वीडियो के अंदर हम लोगों ने डिस्कस किया कि रूम मेल बॉक्स जो है वो स्पेशली यूज किया जाता है एक पर्टिकुलर लोकेशन को बुक करने के लिए, और रूम मेल बॉक्स कैसे क्रिएट किया जाता है एक्सचेंज सर्वर 2016 में, और उसकी बेसिक कॉन्फ़िगरेशन को भी हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया है। एक्सचेंज एडमिन सेंटर पर आकर रिसोर्सेज मेल बॉक्स में आप दोस्तों यहां पर अगर यहां देखें, मैंने एक room mail box conference hall के नाम से ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ है, और कॉन्फ्रेंस हॉल या इस रूम मेल बॉक्स की बुकिंग के लिए मैंने एक यूजर डेलीगेट किया हुआ है, वो है एडमिनिस्ट्रेटर, कि अगर कोई भी यूजर कॉन्फ्रेंस हॉल की बुकिंग के लिए रिक्वेस्ट करता है तो वो एक्सेप्ट और डिनाई होने के लिए एडमिनिस्ट्रेटर के पास आए, फिर एडमिनिस्ट्रेटर खुद डिसाइड करे कि ये रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करनी है या डिनाई करनी है। अब वो हम लोग कैसे करते हैं, देखिए दोस्तों, इसके लिए मैं यहां पर मैं चेक करूं, मेरे पास में बहुत सारे यूजर मेल बॉक्स हैं, जैसे कि प्रीत यूजर। तो सबसे पहले मान लीजिए प्रीत यूजर जो है वो कॉन्फ्रेंस हॉल की बुकिंग करता है। प्रीत यूजर का मेल बॉक्स एक्सेस करते हैं हम लोग ओवा के द्वारा। थोड़ा वेट कीजिएगा जरा। देखिए यहां पर हमने प्रीत यूजर का मेल बॉक्स एक्सेस किया। अब प्रीत यूजर कॉन्फ्रेंस हॉल की बुकिंग के लिए रिक्वेस्ट कैसे करेगा या बुकिंग कैसे करेगा उसकी, तो दोस्तों यहां पर आइएगा, इस पे आप क्लिक कीजिए और यहां पर आपको कैलेंडर ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर आप क्लिक कीजिए। अब देखो यहां पर दोस्तों आपको डिसाइड करना है कि किस डेट में आपकी बुकिंग आपको रिजर्व करनी है। जैसे कि मान लीजिए मुझे 15 अगस्त के लिए बुकिंग करनी है, 15 अगस्त, तो उसके लिए आप यहां पर न्यू इवेंट क्रिएट कीजिएगा। सबसे पहले डिटेल्स कि ये बुकिंग आप क्यों कर रहे हो, ये पूरी डिटेल आपको यहां पर डिफाइन करनी है। तो दोस्तों यहां पर आप डिटेल्स ऐड कीजिएगा, जैसे कि मैंने यहां पर डिटेल ऐड की है इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन। Then यहां से आपको लोकेशन ऐड करनी है जिसे आप बुक करना चाहते हैं। जस्ट आप यहां पर क्लिक कीजिएगा और यहां पर आप ऐड रूम पे क्लिक कीजिए और देख सकते हैं कि उस टाइम पर आपका कॉन्फ्रेंस हॉल जो है वो फ्री है। आपको यहां पर दे भी रहा है कि अवेलेबल है, फ्री है कॉन्फ्रेंस हॉल। क्लिक कीजिएगा। अब देखो हमने वहां पर एक मेल टिप डिफाइन किया था और यहां पर आप देख सकते हैं वो मेल टिप आपको यहां पर शो हो रहा है। Thank you so much for booking this conference hall. तो यहां पर आपको मेल टिप शो हो रहा है बुकिंग के टाइम पर ही, और यहां पर आपको डिसाइड करना है किस डेट में, किस मंथ में, किस ईयर में, किस टाइम पर आपको ये कॉन्फ्रेंस हॉल की बुकिंग करनी है। मान लीजिए 15 अगस्त 2020 को मेरी सेलिब्रेशन स्टार्ट होगी सुबह 9 बजे से लेकर सेम डे ही 12 o'clock तक, आफ्टर 12 o'clock तक मेरे को बुकिंग करनी है। तो यहां पर सेलिब्रेशन का स्टार्टिंग टाइम और एंडिंग टाइम आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि किस टाइम से किस टाइम तक आपको कॉन्फ्रेंस हॉल फ्री चाहिए। Then थोड़ा ड्रॉप कीजिएगा इधर, चाहे तो आप रिमाइंडर वगैरह भी यूज कर सकते हैं। अब यहां पर आपको मैसेज सेंड करना है या मैसेज टाइप करना है जो आप कॉन्फ्रेंस हॉल की बुकिंग के लिए सेंड करना चाहते हैं कॉन्फ्रेंस हॉल एडमिन को। और एक सेकेंड जरा इसको थोड़ा सा आप टॉप पे लेके जाइएगा, इतना, हाँ इतना ही होता है। जस्ट आप सेंड पे क्लिक कर दीजिए। सेंड पे क्लिक करने के बाद अब वापस आप मेल में आइएगा। अभी देखो ये मेल ड्रॉप नहीं हुआ है, देखिए सक्सेसफुली सेंड हो गया। थोड़ा वेट करो, वेट करो, वेट करो, वेट करो। देखो थोड़ी देर बाद ही आपका एक्सचेंज सर्वर आपको एक मेल सेंड करेगा। किस पर्पस के लिए है? कॉन्फ्रेंस हॉल के द्वारा ही ये मेल सेंड की गई है। जो आपने इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन का आपने जो मेल सेंड किया था बुकिंग पर्पस के लिए, उसका रेस्पॉन्ड किया है एक्सचेंज सर्वर ने। देखो मेल किसके द्वारा जनरेट किया गया था? प्रीत के द्वारा। अब बुकिंग आपको कब कब की करनी है? 15 अगस्त 2020 की बुकिंग करनी है सुबह 9 बजे से लेके 12 बजे तक। कहां के लिए बुकिंग करनी है? कॉन्फ्रेंस हॉल के लिए। और यहां पर आप देख सकते हैं कि conference hall has tentatively accepted this event, यानी कि कॉन्फ्रेंस हॉल कि कॉन्फ्रेंस हॉल जो है इस बुकिंग के लिए एक्सेप्ट है, और यहां से आप देख सकते हैं your request was received and is pending for approval. Approval के लिए पेंडिंग है, टेंटेटिवली ये एक्सेप्ट कर ली गई है क्योंकि उस टाइम पर कॉन्फ्रेंस हॉल जो है वो फ्री है। अब ये रिक्वेस्ट किसे गई है? एडमिनिस्ट्रेटर को, क्योंकि हमने बुकिंग डेलीगेशन जो है वो एडमिनिस्ट्रेटर को किया हुआ है। अब अगर मैं यहां पर एडमिनिस्ट्रेटर यूजर का मेल बॉक्स एक्सेस करता हूं, देखो यहां पर प्रीत यूजर का एक ईमेल आया हुआ है, किस पर्पस के लिए? कॉन्फ्रेंस हॉल की बुकिंग के लिए। अब यहां पर आप देख सकते हैं ये एक्सेप्ट करना है, टेंटेटिव करना है, डिक्लाइन करना है, जो भी आप करना चाहते हो। एडमिनिस्ट्रेटर वेरीफाई करेगा। रिक्वेस्ट आई एडमिनिस्ट्रेटर के पास, अब एडमिनिस्ट्रेटर इसे एक्सेप्ट करता है, डिक्लाइन करता है, वो उस पर डिपेंड करता है। देखो अगर एडमिनिस्ट्रेटर उस बुकिंग को एक्सेप्ट करता है, अब यहां पर आप edit the response before sending, send the response now, don't send any response. तो मैं only send the response now पे क्लिक करता हूं और वेरीफाई करे अगर क्या प्रीत यूजर को जिसने ये बुकिंग की थी उसको कोई रेस्पॉन्स मिला। अगेन यहां पर देखो, conference hall has accepted this event, ये आप देख सकते हैं। अब एक और छोटा सा, मान लीजिए सेम टाइम पर ही अगर कोई अनदर बंदा जैसे कि विशु यूजर सेम टाइम पर ही इस कॉन्फ्रेंस हॉल को बुक करना चाहता है, क्या वो कर सकता है? तो मैंने विशु यूजर का मेल बॉक्स एक्सेस किया, अब ये भी सेम टाइम पर ही बुकिंग करना चाहता है, किस डेट के लिए? 15 अगस्त के लिए। न्यू पे क्लिक कीजिएगा टू चेक। अब यहां पर कॉन्फ्रेंस रूम को सिलेक्ट कीजिएगा, ऐड रूम। देखो यहां पर रूम को ऐड रूम फ्री है, ठीक है। अब देखो यहां पर मैं ये टाइम क्या है, क्यों इसने फ्री बोला? क्योंकि यहां पर टाइम जो है सुबह 8 बजे से लेकर 8:30 बजे तक है। लेकिन दोस्तों अगर मैं यहां पर टाइम जो है 10 बजे से करता हूं, ठीक है, और 1 बजे तक 15th, ठीक है। अब जो भी आपको मैसेज इधर टाइप करना है वो आप टाइप कीजिएगा और जस्ट सेंड पे क्लिक करते हैं। वेट कीजिएगा जरा, वापस मेल में आइएगा और देखो एक्सचेंज सर्वर ने ही इसको एक रेस्पॉन्ड किया विशु यूजर को, क्या conference hall has declined this event, यानी कि इस टाइम पर ऑलरेडी बुकिंग हॉल जो है वो बुक है। चाहे तो आप यहां पर देख सकते हैं the conflict are, यानी कि कंफ्लिक्ट हो रही है आपकी बुकिंग किसके साथ, प्रीत के साथ। ये आप देख सकते हैं कब से कब तक ये ऑलरेडी बुक है प्रीत यूजर के द्वारा। Organisation and time of conflicting meeting आप यहां पर देख सकते हैं। ऑर्गेनाइजेशन है प्रीत, जिसके द्वारा विशु का जो टाइम शेड्यूल है वो कंफ्लिक्ट हो रहा है, तो इस वजह से एक्सचेंज सर्वर ने कॉन्फ्रेंस हॉल की जो बुकिंग है वो डिक्लाइन कर दी है। तो इस तरह दोस्तों हम लोग एक्सचेंज सर्वर 2016 में रूम मेल बॉक्स को यूज करते हैं।